Bharat Jodo Nyaya Yatra का पांचवा दिन, नागालैंड से असम पहुंचे राहुल, बोले यहां की सरकार देश में सबसे भ्रष्ट, जनता को लूट रही है भाजपा। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। Congress की Bharat Jodo Nyaya Yatra के पांचवें दिन Rahul Gandhi नागालैंड से असम पहुंचे हैं। उन्होंने असम के शिवसागर जिले में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित किया है। राहुल ने कहा कि भाजपा और आरएसएस देश में आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक अन्याय कर रही है। Bharat Jodo Nyaya Yatra का लक्ष्य हर धर्म, हर जाति के लोगों को एकजुट करने के साथ एक अन्याय के खिलाफ लड़ना भी है। राहुल ने असम में भाजपा की हिमंत बिस्वा सरमा की सरकार पर भी हमला बोला है। उन्होंने कहा, असम में देश की सबसे भ्रष्ट सरकार है। भाजपा देश में नफरत फैलाने के साथ जनता का पैसा लूट रही है। हम Bharat Jodo Nyaya Yatra के दौरान असम का मुद्दा उठाएंगे। राहुल ने कहा, मणिपुर में सिविल वॉर का माहौल बना हुआ है। पीएम मोदी आज तक वहां नहीं गए। नागालैंड में पीएम ने बड़े वादे किए थे। वहां के लोग पूछ रहे हैं कि पीएम के वादों का क्या हुआ। ऐसी ही चीजें असम में भी हो रही हैं। नागालैंड में राहुल बोले, पीएम ने 9 साल पहले आपसे एक झूठा वादा किया था, इसे लेकर शर्मिंदा हूं। Bharat Jodo Nyaya Yatra के चौथे दिन बुधवार 17 जनवरी को Rahul Gandhi नागालैंड में थे। उन्होंने सुबह 9 बजे नागालैंड के वीके टाउन जुन्हावोटो से यात्रा की शुरुआत की थी। मोकोकचुंग में उन्होंने सभा ली। यहां राहुल ने लोगों से कहा, मैं शर्मिंदा हूं कि पीएम मोदी ने 9 साल पहले नागालैंड के लोगों से नगा संधि को लेकर एक वादा किया था, लेकिन इसे लेकर कुछ नहीं किया गया। अगर आपके पास किसी चीज का हल नहीं है तो आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए। राहुल ने कहा, मैंने नागालैंड के गांव के लोगों के साथ चाय पी है। एक बच्ची ने मुझसे पूछा कि इस यात्रा के पीछे मकसद क्या है, तो मैंने उसे बताया कि इस यात्रा का मकसद है उसकी बात सुनना, ये समझना कि नागालैंड के लोग क्या महसूस करते हैं और कैसे जिंदगी जीते हैं। इसके बाद यात्रा चुचुइम्बेग गांव से मॉर्निंग ब्रेक के लिए रुकी। दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर यहां से यात्रा आगे बढ़ी। शाम साढ़े चार बजे यात्रा रागकोंग पहुंची है। यहां राहुल ने स्थानीय लोगों से मुलाकात की। इसके बाद यात्रा तुली पहुंची। यहां रात्रि में विश्राम किया। कोहिमा में लोगों को संबोधित करते हुए राहुल ने कहा कि इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप छोटे राज्य से हैं, आपको देश के बाकी लोगों जैसी बराबरी का दर्जा मिलना चाहिए। राहुल ने यहां द्वितीय विश्व युद्ध के स्मारक पर पुष्पांजलि भी अर्पित की है। इंडिया में सीट शेयरिंग को लेकर राहुल ने कहा कि अलायंस चुनाव लड़ेगा और जीतेगा। सीट शेयरिंग को लेकर हमारी बातचीत जारी है। ज्यादातर जगह आसान है, कुछ एक जगह पर थोड़ा मुश्किल है, लेकिन सीट शेयरिंग की मुद्दा हम आसानी से सुलझा लेंगे। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.